वो फैक्टर रहा शादी, और फिर उसका सपोर्ट था जो इकोनॉमिकली वाइफ ने बोला कि भाई जॉब छोड़ करके जाओ और बाकी सारी जिम्मेदारी मैं लूँगी, तुम्हारे घर का भी और अपने घर का भी। तो वो कहीं ना कहीं इकोनॉमिकली और फिनेंशियल सपोर्ट और इन लोगों का, तो मैंने फिफ्टी परसेंट सेलेक्टेड टॉपिक्स उसमें भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से उठाए जो ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, और उनका यूट्यूब से नोट्स मिला, जो कुछ कोचिंग किया था तो वहाँ के नोट्स थे। कुल मिला के हमें फिफ्टी परसेंट सिलेबस के क्वेश्चंस जो पिछले पाँच साल दस साल में पूछे गए वो आने चाहिए, उतना भर किया था मैंने, और ऊपर वाले ने कहीं ना कहीं पार लगा दिया बस मेरे।
हाँ, इस बार हमें लगता है हमारे व्यूअर्स को लगेगा कि पढ़ाई आपकी ही जैसी करनी चाहिए। हाँ, Smart Study.
जी स्मार्ट कैसे बोल सकते हैं सर, तीसरे अटेम्प्ट में हुआ है। हाँ, कहीं ना कहीं प्री निकल जाने के बाद थोड़ी सी Smart Study हुई है।
हाँ हाँ।
पिछला उसके पहले का दो साल मैं भी भटका भूला था।
नमस्कार दोस्तों, UPPSC daily news में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, PCS दो हज़ार इक्कीस का फाइनल रिजल्ट आ चुका है। उसी सीरीज में हमारे सामने बैठे हैं सौरभ जायसवाल जी, जिनका UPPCS में एक्साइज इंस्पेक्टर के पद पर चयन हुआ है। सर, आपको सबसे पहले तो हमारे UPPSC daily news की तरफ से बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं।
धन्यवाद धन्यवाद।
अ, सर, हमारे जो व्यूअर्स हैं चैनल पे, जो नए जुड़े हुए हैं, जो छात्र हैं और जो जानना चाह रहे हैं आपके विषय में, उनको बताएं सर आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या रहा है?
आ, मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी हुई है और फिर उसके बाद मैं नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन में दो हज़ार उन्नीस नवंबर तक जॉब में रहा हूँ। फिर मैंने अपना PCS की तैयारी के लिए फुल टाइम तैयारी के लिए जॉब छोड़ के फिर जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी से मैं फुल फ्लेज तैयारी में हूँ।
अच्छा, तैयारी में।
जी
अ, सर, अ, आपको कहाँ से ये मोटिवेशन प्राप्त हुआ कि अब आपने नौकरी छोड़ने के बाद कहाँ कब सोचा कि आपको जो है सिविल सर्विसेज में जाना है?
सर, टर्निंग पॉइंट जो मेन है मेरे लिए वो मेरी शादी है। दो हज़ार सत्रह में मेरी शादी हुई, तो वहाँ पे मेरी वाइफ जो है छत्तीसगढ़ पीएससी के मेंस क्लियर की हुई है, इंटरव्यू दी है, और उनके भाई जी हैं जैसे मेरे शाले जी हैं जो वो पीएफ कमिश्नर हैं और यूपीएससी वगैरह की तैयारी कर चुके हैं, और उन उन लोगों का जो रहन सहन है और बाकी चीज़ें जो मुझे बहुत प्रभावित की कि इस तरह से स्ट्रगल करना चाहिए और उस उसका फल भी मिलता है आगे।
हम्म, हम्म,
तो कहीं ना कहीं वो फैक्टर रहा शादी, और फिर उसका सपोर्ट था जो इकोनॉमिकली वाइफ ने बोला कि भाई जॉब छोड़ करके जाओ और बाकी सारी जिम्मेदारी मैं लूँगी, तुम्हारे घर का भी और अपने घर का भी।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वो कहीं ना कहीं इकोनॉमिकली और फिनेंशियल सपोर्ट और इन लोगों का मोटिवेशन, इन लोगों का स्ट्रगल देख के लगा कि जब ये लोग कर सकते हैं तो मैं भी कर सकता हूँ।
हम्म, हम्म, कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा सपोर्ट किन लोगों का आपका रहा इसमें सफलता में?
मेरी वाइफ का मैं मानूंगा कि मतलब नाइन्टी परसेंट रोल उसी का है मेरे को मोटिवेट करने के, नहीं तुम कर सकते हो।
हाँ, हाँ।
नहीं तो एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का होने के बाद फिर इधर सिविल्स में घुसना बहुत टेढ़ी खीर होती है, बहुत कठिन काम।
टेढ़ी सी बहुत कठिन काम होता है।
तो मेरे को तो ए बी सी डी भी, आर्टिकल भी कुछ भी नहीं आता, आर्टिकल होते क्या ये भी नहीं पता था।
तो उसके बारे में थोड़ी थोड़ी इन लोगों ने रुचि जगाई मेरे अंदर और फिर धीरे धीरे चीज़ें हुई।
हो गई। अ, सर अब बात करेंगे आपका ऑप्शनल कौन सा है और मीडियम कौन सा है?
आ, मेरा मीडियम इंग्लिश है और ऑप्शनल मेरा हिस्ट्री है।
हिस्ट्री है। सर आपने कहीं कोचिंग की थी प्रारंभिक परीक्षा या मेंस को लेकर के?
Uh, नहीं सर, मैंने कोई कोचिंग नहीं की है। हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए मैंने ध्येय में ज्वाइन किया था, लेकिन उससे बीस तीस परसेंट सिलेबस पूरा हो पाया था मेरे मेंस देने तक, तो बीस तीस परसेंट से वहाँ से हो गया था और बाकी अपने से करा था मैंने।
अच्छा, अब सर बात करेंगे प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के, क्योंकि आपने कहीं कोचिंग की नहीं, ऑप्शनल में ही कोचिंग किया था, तो प्रारंभिक परीक्षा की आपने तैयारी कैसे की, मेंस के साथ में तैयारी की, और प्रारंभिक परीक्षा के लिए आपने कैसे पढ़ाई की, क्या क्या बुक उसमें पढ़े?
देखिए, मैंने अपना अटेम्प्ट पहला उन्नीस में दिया, फिर बीस में दिया, दोनों में फेल रहा मैं। और उसमें मेरे को यही लगा कि मैंने बहुत ज़्यादा मतलब जो स्टैटिक बुक्स हैं उस पर ही फोकस करते रहा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और सिलेबस को उतना नहीं ध्यान दिया, उतना वेटेज नहीं दिया जितना देना चाहिए था, जो कि मैंने दो हज़ार इक्कीस में जो जिसमें मैं सेलेक्ट हुआ हूँ उसमें मैंने अपने आप को सुधारा। और इसमें मैंने प्री के लिए जो स्ट्रैटेजी अपनाई उसमें मेनली मुझे लगा जिससे फ़ायदा हुआ मुझे वो पिछले बीस सालों के जो प्री के क्वेश्चंस उसको बिल्कुल आप एनालाइज करिए और उसके ऑप्शंस पे भी रिसर्च करिए। हो सकता है कि जो इस बार क्वेश्चंस आए हैं आप उसको सॉल्व कर ले रहे हो, लेकिन उसके ऑप्शंस में कुछ ऐसी चीज़ हो जिसमें नेक्स्ट ईयर में क्वेश्चन बने।
हम्म हम्म।
तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को बहुत अच्छे से और उसके ऑप्शंस को बहुत अच्छे से रिसर्च करने की ज़रूरत है और कंठस्थ कर लेने की ज़रूरत है।
अच्छा और सर इसमें करंट अफेयर को लेकर के और यूपी स्पेशल में आपने कौन सी बुक पढ़ी?
जी सर। सर यूपी स्पेशल के लिए तो दैनिक जागरण वगैरह में जो यूपी में आते रहते हैं डेली न्यूज़ में, उसका कटिंग रख लेता था। कुछ स्पेशल स्कीम जैसे अभी कमिश्नरेट बना है तो कटिंग रख ली, बाद में याद आ जाएगा कुछ। और बाकी यूपी स्पेशल के लिए ज़्यादा कुछ नहीं। घटना चक्र की एक आर्थिकी आती है उसको पढ़ा था मैंने, और घटनासार या फिर घटना चक्र का जो मंथली लास्ट मंथ में आता है उसको पढ़ लेते थे।
हम्म हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ, ईयरली जो कंपाइल करके आता है।
हाँ, ईयरली कंपाइलेशन ये बहुत हेल्पफुल होती है।
हाँ
और बाकी अगर यूपी PCS के लिए मुझे नहीं लगता कि कुछ बहुत बड़ी मैगजीन पढ़ने की ज़रूरत है कि विजन, दृष्टि, ये सब अननेसेसरी टाइम वेस्टेज मुझे लगता है।
बड़ी मैगजीन वेस्टेज होता है।
जी
तो सर अब हम आते हैं मेंस को लेकर के। मेंस में हिंदी और एसे और साथ में G S first, second, third और फोर्थ। फोर्थ पेपर में एप्टीट्यूड, इंटीग्रिटी और एथिक्स का जो पेपर काफ़ी टफ माना जाता है, उसके विषय में स्पेशल कुछ आप बताइएगा। लेकिन बात करते हैं हिंदी और एसे को लेकर के, कैसे आपने किया, English medium से थे, आपको क्या?
हाँ, हिंदी का लिए सर मैंने प्रीवियस ईयर पेपर, मैं अपने हाँ सब जो सारी स्ट्रेटजी है वो प्रीवियस ईयर पेपर्स पे बेस्ड है। हिंदी के सिवांस के और भी कुछ आ, किरण के, इन सब के प्रीवियस ईयर पेपर्स आते हैं सॉल्व, उसको बढ़िया सॉल्व कर लीजिए, उससे आइडिया लीजिए कि कैसे पेपर्स आ रहे हैं, उसका खुद से आप दो तीन चार पेपर सॉल्व कर लीजिए कम से कम।
हम्म हम्म
मेन परीक्षा जब देने जा रहे हैं, चार पांच पेपर आप सॉल्व किए रहेंगे टाइम लिमिट में, वहाँ बन जाएगा काम।
अच्छा,
तो डेढ़ सौ में नाइन्टी नाइन मार्क्स हिंदी में आए तो मुझे लगता है English medium होके बुरा नहीं किया है मैंने।
बुरा नहीं किया है बिल्कुल।
जी
और ऐसे और हिंदी आपने ऐसे ही?
हाँ, इससे भी मैंने चार छः प्रैक्टिस कर, मतलब संडे संडे एक एस्से लिखने का लास्ट मंथ में बना लिया था कि मुझे हर संडे चार पाँच संडे जो पढ़ रहा है लास्ट मंथ में एक एस्से लिखना है, एक दो एस्से।
हाँ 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 हाँ
तो एस्से में बहुत अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाया हूँ, अस्सी नंबर के आसपास मिला है इस बार। लगभग सारे लोगों के मैं देखा हूँ पैंसठ सत्तर, तो अस्सी भी बुरा स्कोर नहीं है, ठीक है उस हिसाब से।
हाँ, नहीं है बिल्कुल English medium से।
हाँ, English medium से हो तो भी।
अच्छा सर, हम जानना चाहेंगे कि आपने PCS दो हज़ार बाईस का भी मेंस दिया है?
जी बिल्कुल दिया है।
अच्छा, मेंस दिया है। तो sir G S first, second, third और फोर्थ के विषय में बताएं, आपने कैसे तैयारी की?
और सर जो जीएस पे भी मेरा वही है जवाब फिर से कि प्रीवियस ईयर पेपर्स, उसमें मैं देखता कि कौन से सेक्टर्स पे ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं।
हम्म
जैसे कुछ सेक्टर्स हैं, एन जी ओ हो गया, सेल्फ हेल्प ग्रुप हो गया और नीति आयोग हो गया। अब इन सबों के जो रिपीटेड क्वेश्चंस हैं ना, उनके आपके एकदम नोट्स बने होने चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
और उसी से मतलब मैं डेली लास्ट के तीन महीने सुबह के दो घंटे एथिक्स पढ़ना है और उसके बाद ऑल्टरनेटिवली जीएस वन की आंसर राइटिंग एक दिन कर लिया, अगले दिन जीएस टू की कर लिया, G S three, main answer writing पे focus.
हम्म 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 Answer writing focus किया आपने।
जी सर। हाँ, उसमें जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आप उस वेटेज के हिसाब से अपना आप उसकी तैयारी रेफरेंस बुक से कर सकते हैं।
तो ज़्यादातर आपने प्रीवियस ईयर पेपरों से ही अपने सारे चीज़ें सॉल्व की हैं
सभी चीज़ के लिए, हाँ, चाहे वो प्री हो, मेंस हो, हिंदी हो, एसे हो, सभी चीज़ का base previous year paper.
सबके लिए। अब बात करेंगे सर ऑप्शनल को लेकर के कि ऑप्शनल में फर्स्ट और सेकंड मतलब कौन सी बुक आपने फॉलो की हिस्ट्री English medium में?
सर मैंने ऐसा कोई बुक नहीं फॉलो की है, मेरे पास प्री निकल ही नहीं रहा था पिछले तीन सालों से, मैंने बताया तो गलती से निकल गया जैसे भी इस बार <laughs> दो हज़ार इक्कीस में, तो फिर एकदम हड़बड़ाया हुआ था कि कैसे कवर करें, इतनी सारे पेपर है, G S one two three, essay, Hindi और ऑप्शनल भी।
हाँ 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 हाँ।
तो मैंने जीएस के लिए बस आंसर राइटिंग पे फोकस किया दो घंटे डेली, और बाकी का टाइम मैं पूरा हिस्ट्री ऑप्शनल पढ़ रहा था।
हम्म हम्म
तो मेरे को ये था कि मैं फिफ्टी परसेंट सिलेबस कवर करूँगा, क्योंकि हिस्ट्री का सिलेबस इतना बड़ा है, पूरा कवर करना और बाकी सब्जेक्ट के साथ संभव नहीं था मेरे लिए।
हम्म हम्म बहुत बड़ा है।
तो मैंने फिफ्टी परसेंट सेलेक्टेड टॉपिक्स उसमें भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से उठाए जो ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, और उनका यूट्यूब से नोट्स मिला, जो कुछ कोचिंग किया था तो वहाँ के नोट्स थे।
हम्म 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 हम्म
कुल मिला के हमें फिफ्टी परसेंट सिलेबस के क्वेश्चंस जो पिछले पाँच साल दस साल में पूछे गए वो आने चाहिए, उतना भर किया था मैंने, और ऊपर वाले ने कहीं ना कहीं पार लगा दिया, बस मेरे को यही लगता है।
हाँ। अच्छा, गूगल, यूट्यूब वगैरह कोचिंग के नोट्स वगैरह से आपने?
हाँ, यूट्यूब से, हाँ, स्टडी I Q में एक चौहान सर पढ़ाते हैं हिस्ट्री, उनके लेक्चर्स मैंने रेफर किए थे और बहुत फ़ायदेमंद रहा था मेरे लिए।
चौहान, अच्छा। अच्छा सर, ये तो हो गया पूरा आपका जो है पैकेज Pre mains interview, साथ ही में ये ऑप्शनल को लेकर के इंटरव्यू आपका कैसा रहा?
जी sir।
इंटरव्यू में सर सिक्सटी मार्क्स मिले हैं। आ, कुछ मेरे जैसे कि मेरा जो ऑप्शनल था उससे कुछ क्वेश्चंस पूछे थे एकदम बेसिक, तो वो मैं कहीं ना कहीं कहीं चूक गया था, और बाकी चीज़ें पूछे थे तो वहाँ मैं कंफर्टेबल था, जैसे इंटरनेशनल रिलेशंस और ये वो।
हाँ। हम्म।
तो मुझे लगता है कि अपने ऑप्शनल पे इंटरव्यू में जाने से पहले अच्छा कमांड बना लेना चाहिए, कम से कम एकदम बेसिक्स, हाँ, कि उसके तो जो थिंकर्स हैं और कैसे लिखा जा रहा है हिस्ट्री, किस किस तरीके में है, वो सब चीज़ें थोड़ा पकड़ लगा के जानी चाहिए।
बिल्कुल बेसिक्स, हाँ बेसिक्स, हाँ हाँ लगा जाना चाहिए। इस बार हमें लगता है हमारे व्यूअर्स को लगेगा कि पढ़ाई आपकी ही जैसी करनी चाहिए। हाँ, Smart Study.
जी, स्मार्ट कैसे बोल सकते हैं सर, तीसरे अटेम्प्ट में हुआ है। हाँ, कहीं ना कहीं प्री निकल जाने के बाद थोड़ी सी Smart Study हुई है।
हाँ हाँ
पिछला उसके पहले का दो साल मैं भी भटका भूला था इधर, तो मैं सबको यही बोलूँगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और सिलेबस को फॉलो करते चलिए, बाकी इधर उधर बहुत वो अथाह सागर है जो लोग बोलते हैं, ऐसा कुछ है नहीं, ऐसा नहीं है।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा कुछ है नहीं। हाँ बिल्कुल, ग्रेजुएशन की तरह है, जैसे ग्रेजुएशन में आप निकलते हैं।
हाँ, जैसे आप ग्रेजुएशन में पिछले साल का पेपर लेके बैठते, आइडिया लेते हैं, बस उतना ही सिंपल समझा जाए, हाँ, तो उतना अच्छा रहेगा।
हाँ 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 हाँ, सिंपल सा आपको समझा। हाँ ठीक है सर, अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा एंटरटेनमेंट बेस पे। जैसे पढ़ाई करते करते आपको बोरियत भी फील होती होगी, तो आप आपका सेक्टर कौन सा है?
जी जी।
जैसे सोशल मीडिया, मूवीज़ देखना, आप कैसे अपने आप को रिलैक्स फील करवाते थे?
आ, सर मैं मूवीज़ का बहुत फ़ैन हूँ, जैसे नेटफ्लिक्स और डिज्नी, ये वो जितने भी सारे सब्सक्रिप्शन होते सब है मेरे पास, तो <laughs> एक आध दो घंटे देख लेता था मूवीज़ वगैरह।
हम्म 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 हम्म
और योगा मेडिटेशन, इस पर भी मैं फोकस करता हूँ थोड़ा, जब थोड़ा स्ट्रेस हो जाता है तो योगा मेडिटेशन और इन लोगों की बुक वगैरह मैं पढ़ता हूँ थोड़ा, क्योंकि दिमाग अपना ठीक रहना बहुत ज़रूरी है कुछ भी समझने के लिए।
हम्म हम्म हम्म, हाँ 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 हाँ। अ, सर अ, इसी सीरीज़ में एक लास्ट प्रश्न है हमारा आपसे, जो हमारे व्यूअर्स हैं इनके लिए कुछ मोटिवेशनल दो लाइन यदि आप कहना चाहें।
आ, सर ऐसा कुछ मैं मोटिवेशनल यही करना चाहूँगा कि आप अगर कुछ भी दिल से ठान लेते हैं, जैसे मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का था और मेरे को कायदे से प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के नाम में भी मैं कंफ्यूज हो जाया करता था, तो ऐसा नहीं है कि मैं नहीं कर सकता, या कोई दूसरे बैकग्राउंड का इंजीनियरिंग का है, मेडि मेडिसिन का है, तो ये नहीं कि सिविल्स नहीं कर सकते हम लोग। हम लोग बाकायदा वही स्ट्रेटजी बस यहाँ के फील्ड में लगा के चीज़ें कर सकते हैं और की जा सकती हैं चीज़ें।
की जा सकती है।
और एक दो बार फेल हुए तो उससे डिमोटिवेट भी नहीं होना है, क्योंकि वही स्टेप हैं, ईंट बनेंगे हमारे बिल्डिंग के, फेलियर्स हमारे सक्सेस के, तो उससे डिमोटिवेट नहीं होना और प्रयास एकदम करते रहना है, बस प्रयास सही डायरेक्शन में करना है, ये अश्योर करें।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ करते हैं, सही डायरेक्शन में करना। बिल्कुल। अ, सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपना इतना कीमती समय हमारे चैनल के लिए दिया है।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद सर।
तो जी हाँ दोस्तों, चैनल पे जो भी नया है चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, ताकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अन्य भर्ती विभाग तरफ से जो भी महत्वपूर्ण अपडेट हो, साथ ही में ऐसे ही प्रतियोगी परीक्षा में जो लोग चयनित हो रहे हैं उनकी इंटरव्यू भी आप सभी लोगों को प्राप्त होती रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।